Welcome back learners. Let's now talk about the income statement. हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बात की, income statement, balance sheet and then cash flow statement. Just for your clarity बताता चलूं कि ये एक इनका ऑर्डर ही ये है बनाने का कि आप पहले इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं, फिर आप बैलेंस शीट बनाते हैं और फिर आप कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाते हैं। आप यूं कह लीजिए कि जो फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन है वो कुछ इसी ऑर्डर में होता है कि आपने इनकम स्टेटमेंट बनानी है, उसमें नेट इनकम या नेट लॉस का आपको पता चलेगा, वो नेट इनकम या नेट लॉस आगे बैलेंस शीट में रिपोर्ट होना है, ठीक है। और इसी तरह इनकम स्टेटमेंट या बैलेंस शीट की इंफॉर्मेशन को देखते हुए हमने कैश फ्लो स्टेटमेंट जनरेट करनी है। वो कैसे करनी है इस पर हम डिटेल में आपको समझाएंगे। अभी हम अपनी गुफ्तगू शुरू करते हैं इनकम स्टेटमेंट से। So let's have a look on the format of income statement. और इनकम स्टेटमेंट जब बनाई जाती है, आपको मैंने पहले भी बताया, फॉर the period ending, एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए होती है। अगर आप एक साल के लिए बना रहे हैं तो उसका भी यही you know format होगा, ऑर्डर ऑफ uh, जो है पर्टिकुलर्स इसी तरह होगा। और नॉर्मली जो कंपनीज हैं वो इस तरह मल्टी ईयर फॉर्मेट में बनाती हैं ताकि ट्रेंड्स को देखना आसान हो। लाइक अगर सेल्स हैं तो वो किस तरह बढ़ रही हैं या कम हो रही हैं ओवर the years. जैसे आप देख सकते हैं कि अगर हम नेट सेल्स की वैल्यू को देखें तो ये ओवर the years increase हो रही। अब ये हमारा स्टार्टिंग फिगर होता है इनकम स्टेटमेंट में, रेवेन्यूज, नेट सेल्स। अब नेट सेल्स से मुराद हम ये लेते हैं कि एक तो चीज़ें हमने बेची, इसमें से हम लेस करते हैं जो डिस्काउंट्स या अलाउंसेस दिए हैं, और प्लस अगर कुछ सेल्स रिटर्न्स हैं, जाहिर है जो हमने चीज़ें बेची हैं हो सकता है उसमें कुछ वापस भी आ जाएं, तो इन सब चीज़ों को एडजस्ट करने के बाद जो हमारा फिगर है वो होता है नेट सेल्स का। सो नेट सेल्स से स्टार्ट किया, उसमें से फिर हम कॉस्ट ऑफ सेल्स माइनस करते हैं। अब ये कॉस्ट ऑफ सेल्स क्या है? कॉस्ट ऑफ सेल्स हमारे डायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं।
जो डायरेक्टली रिलेटेड हैं हमारे उस you know product से जिसे हम सेल कर रहे हैं। लाइक like अगर हम मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न में हैं तो जो हम रॉ मटेरियल परचेज कर रहे हैं वो हमारा डायरेक्ट एक्सपेंस है, तो वो कॉस्ट ऑफ सेल्स में होगा। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस इसके बाद डील किए जाते हैं। पहले डायरेक्ट एक्सपेंसेस को कंसिडर किया जाता है। नेट सेल्स में से डायरेक्ट एक्सपेंसेस को जब हम लेस करते हैं, कॉस्ट ऑफ सेल्स को हम लेस करते हैं, तो हमारे पास जो फिगर आती है वो है ग्रॉस प्रॉफिट। तो ये जो ग्रॉस प्रॉफिट है इसमें हम फिर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस या कोई ऑपरेटिंग इनकम या कोई अदर इनकम उसको एडजस्ट करते हैं। So it's not that difficult. आप अगर इसको खुद भी प्रैक्टिस करेंगे तो इसमें आपको ज़्यादा मुश्किल पेश नहीं आएगी बनाने में, क्योंकि इसका एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है जिसको अगर आप बहुत आसान बहुत आसान तरीके से याद रखना चाहते हैं तो आप यूं समझ लीजिए कि सेल्स लेस किया कॉस्ट ऑफ सेल्स, आपका आ गया ग्रॉस प्रॉफिट। अब ग्रॉस प्रॉफिट में से operating expenses minus operating income plus other income plus आपका आ गया earning before interest and expense, जिसको हम EBIT भी कहते हैं या ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी कहते हैं। अब फर्दर इसमें से चूंकि नाम ही आपको शो कर रहा है earnings before interest and tax, इसका मतलब अभी इसमें इंटरेस्ट की डिडक्शन और टैक्स की डिडक्शन अभी बाकी है। You see, तो जब आप EBIT में से इंटरेस्ट इंटरेस्ट एक्सपेंस निकालते हैं तो आपकी अर्निंग बिफोर टैक्स आती है, और जो भी एक स्टैंडर्ड रेट टैक्स का चल रहा होता है वो जब हम उस पर अप्लाई करते हैं तो वो टैक्स एक्सपेंस आता है। जब हम उसको माइनस करते हैं तो वो हमारे पास जो फाइनल फिगर हमारे पास आता है वो हमारा होता है नेट इनकम। या इन केस एक्सपेंसेस ज़्यादा हैं तो फिर आप यूं कह लीजिए कि फिर हमारे पास नेट लॉस रिपोर्ट होता है। अब ये तो एक बात हो गई फॉर्मेट की कि हम कहां से चले और कहां पहुंचे। अब अगली बात यह है कि what are the key you know particulars जिनको आपने फोकस में रखना है, जिसमें सबसे पहले आपकी सेल्स है। इस फिगर को आपने देखना है। अभी मैंने आपको बताया कि ये मल्टी ईयर फॉर्मेट में है इनकम स्टेटमेंट, जिसमें तीन साल का डाटा आ रहा है एक फर्म का। तो इसको मल्टी ईयर फॉर्मेट में बनाने का पर्पज ये होता है कि आप ट्रेंड को देख सकें।
अब आपको ट्रेंड नजर आ रहा है कि आपकी जो सेल्स हैं वो क्या हुआ है, वो हर साल बढ़ रही हैं, from 36 to 46 and then 58। और उसके बाद जो दूसरी इंपॉर्टेंट इसमें फिगर है वो कॉस्ट ऑफ सेल्स है। कॉस्ट ऑफ सेल्स को आपने मैनेज करना है इस तरह कि आप उसमें ग्रॉस प्रॉफिट को किस तरह आपने इंक्रीज करना है। जाहिर है मैथमेटिकली तो यही नजर आ रहा है कि अगर नेट सेल्स बढ़ जाएं या कॉस्ट कम हो जाए तो ही आपका ग्रॉस प्रॉफिट जो है वो इंक्रीज होगा। तो अब आपने इन आइटम्स को देखना है। उसके बाद फिर जो एक अहम चीज़ है वो ऑपरेटिंग एक्सपेंस है। ऑपरेटिंग एक्सपेंस के अंदर आपके सेलिंग, जनरल, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस आते हैं। जो ऑपरेटिंग इनकम है या जो अदर इनकम है ये वेरी करेगा कंपनी टू कंपनी। हो सकता है किसी कंपनी की कोई अदर इनकम हो ही ना, सो ये ना हो कि आप इसको कोई रूल ऑफ थंब समझें कि ये आइटम्स हर कंपनी के इनकम स्टेटमेंट में होगी। इसको भी ज़रा जहन नशीन कर लें, ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है। बुनियादी चीज़ें जो हैं वो वही हैं आपकी कि सेल्स, कॉस्ट ऑफ सेल्स या कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड उसको कहते हैं मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न्स में। ग्रॉस प्रॉफिट आया, ग्रॉस प्रॉफिट में से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस निकाले तो आपकी जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया, जिसे हम EBIT भी कहते हैं। एंड then उसमें जब आप इंटरेस्ट और टैक्स को एडजस्ट करेंगे तो you have net income या नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो इसको अब आपने माइंड में रखना है कि किस तरह इनकम स्टेटमेंट प्रिपेयर की जाती है, कौन सी आइटम्स ली जाती हैं। हमने हिस्टोरिकल और परफॉर्मा की बात की थी। अभी हम for the sake of understanding statements, the preparation of statements, हम स्टार्ट कर रहे हैं हिस्टोरिकल स्टेटमेंट्स से, ताकि हम देख सकें कि ओवर the years किस तरह ये प्रिपेयर की जाती है। इन the upcoming topics हम प्रोफॉर्मा स्टेटमेंट्स की भी बात करेंगे, और मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब हम प्रोफॉर्मा इनकम स्टेटमेंट बना रहे होंगे तो फिर हम पास्ट ईयर्स को नहीं देख रहे होंगे, बल्कि हम 2018 की फिगर्स को उठाएंगे और 19, 2019 और 20 की फिगर्स को प्रोजेक्ट करेंगे, उसमें एक सर्टेन परसेंटेज अप्लाई करके कि अगर सेल्स को इतना बढ़ाया जाए तो क्या इंपैक्ट आएगा हमारे नेट प्रॉफिट पे। तो उस पर भी अभी हम आने वाले टॉपिक्स में बात करेंगे। For the time being I hope कि अब आपको इनकम स्टेटमेंट का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि किस तरह इनकम स्टेटमेंट को प्रिपेयर करना है, कौन कौन सी आइटम्स हमें चाहिए और उनको किस ऑर्डर में रख के हमने अपना नेट प्रॉफिट या नेट लॉस जो है वो फिगर आउट करना।